हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल अपना कीचन बारिश का मौसम आते ही हम सब को भजिया खाने का दिल करता है तो चलिए आज कुछ अलग तरीके से बनाते हैं ये आलू प्यास की भजिया इसे बनानी के लिए मैंने हापे एक बरतन में देड कटोरी बेसन ले लिय है आपको थोड़ा डीप कटोरा टाइप में बरतन ले लेना है देखे मैंने हापे देड कब बेसन ले लिया है उसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें बेसन को पहले ही फेट लेना है इस तरह से आप भजिया बनाएंगे तो आपको इसके अंदर खाने का सोड़ा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी पानी आप एक साथ ज्यादा नहीं डालिए ने तो यह पतला हो जाएगा यह दिखिए इस तरह से में थोड़ा थोड़ा पानी डाल गी हूं और इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी यह दिख झाल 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 हमें जिस्ट साइस के चाहिए उस साइस के हम भजी इसके अंदर डाल देंगे तेल अच्छे से गरम होने के बाद क्यास की फ्लेम स्लोगा हमे स्काल झाल झाल time झाल झाल को झाल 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 पेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए